नमस्का दोस्तों आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशे पर बात करने वाले हैं जिसका नाम है NSIC यानि की National Small Industries Corporation Limited इसके बारे में हम आपको बताएंगे वीडियो को अन तक देखेगा पसंद आए तो लाइक कीजेगा इसके साथ बैल आइकॉन का बटन जरूर दबाईए हैं इसके अलावा आप हमेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो बात NSIC की कर रहे थे यानि की जिसकी मैंने आपको फुल फॉर्म बताई और अगर हिंदी में बात करूँ तो राष्ट्रे लगू उद्योग निगम लिमिटेड तो ये जो है NSIC ये MSME के अंतरगत आती है अब ये NSIC का इतिहास क्या है NSIC आपके लिए जानना क्यूं जरूरी है और इसका बिजनस से क्या लेना देना है ये जरा ध्यान से समझेगा क आज आपको बड़ी सारी चीज़ें ऐसी पता लगने वाली हैं जो शायद अब तक आप नहीं जानते थे या फिर बहुत अच्छे से नहीं जानते थे कुछ-कुछ पता था कुछ-कुछ पता बाकी चलना था तो आज इस वीडियो के जरीए वो तमाम चीज़ें आपको बत ट्रंड, स्कीमे और टेकनो़जी प्रद्योगी की कारेकरम आदी के कारे करता है। राश्टि लगू उद्योग निगम अनेएक सूक्षम, मद्यम एवं लगू उद्योग के विकास में सहाधा करता है और प्रड़क्ट बेचने और निर्यात बढ़ाने में मदद करता है। लगू उद्योग निगम सर्विस केंद्रों के जरीय में अपना कारे सुचारू रूप से चलाता है। इन तमाम कारेओं के अलावा National Small Industries Corporation के मुखे रूप से कारोबार करने वाले कारोबारियों की ट्रेनिंग और इंक्यूबेशन करने का कारे होता है। एनेसाइसी का कारे वेवसाइक जन्शक्ति को बढ़ावा देना है। इसके लिए ये कई तरह के पैकेज उपलब्त कराता है। रिपेर, मुबाइल रिपेर, एसी रेफ्रिजरेटर एवं वाटर कूलर रिपेर जैसे कोर्सेस में निश्यूल का ट्रेनिंग देकर रोजगार के लाइक बनाना और रोजगार के अफसरों से अफ़गत कराना है। अब तक तक तकरीबन फंद्रासो चात्र रिपेर शिक्षन पा चुके हैं। जिनमें लगबग बासित प्रतीशत महिलाएं, पैंतालीस प्रतीश युबार सुवर रोजगार या रोजगार प्राप्र कर चुके हैं। NSIC का उद्देश य बेरोजगारों के अंदर से उनके कौशल को बाहर निकालना है। उनके कौशल को सही सित राशना और उन्हें रोजगार के अफसर देना है। जिससे छात्रों के साथ साक्षेत्र का भी विकास हो सके। इस भी छात्रों को उनका बिजनस शिरू करने की भी जानकारी दी जाती है। साथ ही अपना बिजनस शिरू करने के लिए प्रेरित किया जाता है। राश्री लगू उद्ध्योग निगम कैसे सूक्ष में एवं लगू उद्ध्योग को सेवाएं उपलब्द कराता है नई नई टेकनीक्स को अपनाने के लिए प्रामश देना माननेता प्राप्त लेबराटरी के माध्यम से सामगरी जांच की सुविधा देना साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी डीटेल्स आपको दी जा चुकी है ब्राच काना सर्विस केंद्र एरिया चिन्नई, चमडा और फुट्वेर, हावडा, जनरल इंजिनरिंग, हैदरबाद, इलक्ट्रोनिक तथा कंप्यूटर अप्लिकेशन, नई दिल्ली, मशीन टूल्स और उनसे जुड़े कार्य, राजकूर्ट, उर्जा आउडिट तथा उर्जा सरक्षन कार्यक्लाप, राज इंगर, ताला कलस्टर तथा डाई एवं चूल मेकिंग, नीम का जनरल इंजिनरिंग, नाशनल स्माल इंडस्ट्रीज कॉपरेशन में किसी भी उद्योग का रिजिस्ट्रेशन कराने के लिए फीज जमा कराना होती है, आप इससे जुड़ी फीज यहां देख सकते हैं, परचेस करती है, जिसमें स्माल इंडस्ट्रीज के प्रड़क्ट को मार्केट में बेचा जा सकता है, और इंडस्ट्रीज के लिए मार्केट स्टेबलिश किया जा सके, यदि किसी कारोबार का टरनोवर एक करोड रुपे तक है, तो सिंगल पॉइंट रिजिस्ट्रेशन स् ऐसे अलग से एपिकेबल होते हैं, रिजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद यदि आप किसी भी तरह का एडिट या संशोधन कराते हैं, तो रिजिस्ट्रेशन फीस के रूप में दी गई रकम की आधी रकम फीस के रूप में फिर से देनी होगी, अगर आप अपने NSIC सर्टिफ फीस में 20 प्रतिशत तक सबसीडी प्रदान की चाती है, पुटीर यानि की माइक्रो उद्द्यों के निरिक्षन के लिए 6,000 और लगू यानि की स्मॉल बिजनस के निरिक्षन के लिए 8,000 फीस अलग से देनी होगी, NSIC में रिजिस्ट्रेशन कैसे होता है, National Small Industries Corporation से आप आप आउनलाइन या ओफलाइन जूर सकते हैं, चलिए जानते हैं, आप National Small Industries Corporation में रिजिस्ट्रेशन कैसे कराएं, NSIC का आउनलाइन रिजिस्ट्रेशन, NSIC में आउनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले NSIC की वेबसाइट पर जाना होगा, आप वीडियो के दिस्क्रिप्श के साथ अटाच करना है, NSIC का ओफलाइन रिजिस्ट्रेशन, ओफलाइन रिजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म भर कर और जरूरी दस्तावेजों को एकत्रित करके राश्ट्रे लगू उद्योग नेगम के नजदी की कारयाले में जमा करना होगा, NSIC का ओफलाइन रिजिस्ट MSME और NSIC का क्या समंध है आपस में, तो मुझे पूरा यकीन है कि आप NSIC को अच्छे से समझ चुके होंगे, फिर भी अगर कोई सवाल बाकी है तो कमेंट सेक्शन है आपके लिए कमेंट सेक्शन में लिखिये, अपना सवाल और जवाब देने को हम तयार हैं, कोई भी सवाल कोई भी क्वेरी, कुसी भी तरह की कोई आशंका, अपने मन में मत रखे बिजनस को लेकर, क्योंकि बिजनस एक ऐसी चीज है, जिसमें आप बहुत साथा पैसा इंवेस्ट करते हैं, पूरी पूंजी आप इंवेस्ट कर देते हैं, इस कारण की आने वाला समय जो है, वो सचा साथी